ग्यान मंत्रा हूम रेमिडीज में आप सभी लोगों का स्वागत है। आज मैं आप लोगों को बताऊंगा कि नॉस्टो डॉमस की नरेंद्र मोदी के लिए क्या भविश्यवानी थी और भारत कैसे विश्व की महाशक्ती बन सकता है। नॉस्टो डॉमस ने इस बात के बारे में साड़े चार सो वर्ष पहले या बविश्यवानी उन्निस पंद्रा सो पचपन में अपनी एक किताब में किकर दी थी। फ्रेंच भाषा में लिखे अपने इस गरंथ में नॉस्टो डॉमस ने साफ लिखा है कि एक व्यक्ती भारत में आएगा जो भारत की काया पलट कर देगा उसका नाम नरेंद्र होगा जो की आज के संदर्ब में देखा जा सकता है कि भारत के प्रदान मंत्री श्री नरेंद विश्व की महाशक्ती बनेगा भारत का काया पलट हो जाएगा और दुश्मन राष्ट्रों का वजूद मिट जाएगा नॉस्ट्रोडॉमस ने इस पश्ट रूप में लिखा है कि एशिया में 21 सदी में एक महान नेता जनम लेगा नॉस्ट्रोडॉमस की भविश्वार्णी पढ़ने के बाद लगता है कि यह वह समय होगा जब एशिया में धार्मिक कटरता अपने चरम पर होगी जैसे कि वह आज है माना जाता है कि इस नेता से पहले सभी प्यार करेंगे लेकिन बाद में उससे सभी डरेंगे भी वह दुनिया को अपनी मुठी में बंद कर लेगा उसकी शक्ती के आगे सभी राष्ट्रों को जुकना पड़ेगा शीगरी पूरी दुनिया का मुख्या बन जाएगा और धीरे धीरे उससे सभी लोग प्यार करने लगेंगे मगर कही न कहीं वह लोग भाइबीत भी होकर रहेंगे उसकी ख्याती आस्मान चुमेगी और वह विजेता के रूप में सम्मान पाएगा एशिया में वह होगा जो यूरोप में नहीं हो सकता वह शान्ती दूद बनके सभी राष्टों पर हावी होगा कुछ लोग भविश्वानी के अनुसार मानते हैं कि भारत के वर्तमान प्रदान मंत्री नरेंद्र मोदी वही व्यक्ती हैं जिसके बारे में नौस्टो डॉमस ने भविश्वानी करी है क्योंकि वह भी एक गरीब परिवार में जन्मे हैं और उन्हें भी अपना प्रारंबिक जीवन संत की तरह बिताया है और उन्हें भी पहले लोग नफरत करते थे फिर प्यार करने लगे और हो सकता है कि बाद में उनसे डरने भी लगे मगर वहाँ एक शांती दूत के रूप में उख भरेंगे जो की पुरी दुनिया पर राज करेंगे वहाँ समुद्र से सटे किसी प्रांथ में छोटी जाती में जनम लेगा यह नॉस्ट्रोडॉमस कह रहे हैं लेकिन सभी जाती के लोग उसके नाम पर एक जूट हो जाएंगे जिस समय उसकी लोग प्रियता होगी उस समय किसी गौरी चमडी वाली औरत का शाशन होगा लोग जिसके शाशन से त्रसित होकर त्राही त्राही करेंगे उस माहान व्यक्ति का नाम एक माहान संत के नाम पर होगा उसकी प्रशंसा और शक्ति बढ़ती ही जाएगी भूमी और समुद्र में उस जैसा कोई शक्तिशाली नहीं होगा तो आज के संदर्म में जो नौस्ट्रोडॉमस ने बहुश्यवानी करी है वह लगता है कि नरेंद्र मोदी जी के बारे में ही करी होगी और भारत एक विश्वशक्ति के रूप में उबरेगा तो अब ही के लिए बस इतना ही अगर आप और जादा जानकारी चाते हैं तो हमारा चैनल ग्यान मंत्रा हूम रेमिडी सब्सक्राइब कीजिए धन्यवाद